तो दोस्तों यूट्यूब पे भी हमारा सेशन लाइव हो चुका है। एक बार स्क्रीनशॉट लेकर के अपने अपने सभी डिस्ट्रीब्यूटर को, अपने सभी बिजनेस पार्टनर को आप आमंत्रित कर लें। कोई भी साथी, कोई भी दोस्त, कोई भी बिजनेस पार्टनर आपका नहीं छूटना चाहिए गाइस। आज का सेशन बेहद ही खास और जबरदस्त रहने वाला है। तो साथियों अपने सभी डिस्ट्रीब्यूटर के साथ आप आमंत्रित कर लें। राइट, छह बजकर के चौवन मिनट हो गया है। सात बजे से इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करेंगे। उससे पहले मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि अपने सभी डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल कर लें, रिमाइंडर मैसेज भेज दें, टेक्स्ट मैसेज भेज दें, ताकि सभी डिस्ट्रीब्यूटर आपका टाइमली इस बिजनेस प्लान में आ सके।
साथियों, छह बजकर के संतावन मिनट हो चुका है और बस राइट सात बजे हम आपके बीच में आज के सेशन को कंडक्ट करने वाले हैं दोस्तों। लेकिन इससे पहले ज़रूर आपको बोलना चाहूँगा कि अपने सभी डिस्ट्रीब्यूटर को आप आमंत्रित कर लें, चेक कर लें कि कोई साथी छोड़ तो नहीं गया है। उनको एक बार रिमाइंडर मैसेज आप भेज दीजिए, है ना? रिमाइंडर मैसेज भेज दीजिए। कोई भी साथी, कोई भी दोस्त, कोई भी बिजनेस पार्टनर आपका छूटना नहीं चाहिए, है ना? कोई भी साथी, कोई भी दोस्त छूटना नहीं चाहिए। सभी साथियों को, सभी बिजनेस पार्टनर को आप आमंत्रित कर लीजिए। आज हमारा जो टॉपिक रहेगा बहुत शानदार और जबरदस्त रहने वाला है दोस्तों, और आज आपको कुछ ना कुछ जबरदस्त और कमाल का सीखने को मिलेगा। राइट दो मिनट के बाद मैं इस सेशन को लाइव कर दूँगा, क्योंकि सात बजे तक मिनिमम एंट्री रहता है दोस्तों। तो आप कोशिश किया करें कि अपने सभी डिस्ट्रीब्यूटर को सात बजे से पहले पहले आप एंटर करा लिया करें, क्योंकि बाद में पॉसिबिलिटी नहीं होती है दोस्तों। साथियों, एक मिनट बाद मैं इस सेशन को आप सभी के बीच में लाइव कर दूँगा। को होस्ट पार्टनर से पूछना चाहूँगा, मेरा वॉइस तो प्रॉपर है सर सभी के पास?
जी सर वॉइस प्रॉपर है।
ओके।
तो साथियों I think आपको स्क्रीन विजुअल हो गया होगा। दोस्तों आज हम बात करेंगे Personality Development Training की। पर्सनालिटी क्या होती है दोस्तों और पर्सनालिटी क्यों जरूरी होता है, आज हम इस सब्जेक्ट पे बात करेंगे। तो अभी इस पीपीटी का स्क्रीनशॉट लेकर के आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को आमंत्रित कर सकते हैं कि अगर पर्सनालिटी डेवलपमेंट का आपको ट्रेनिंग चाहिए तो आप इस मीटिंग को अटेंड कर सकते हैं। तो साथियों मैं बिना देरी किए, क्योंकि समय हमारे जीवन का बहुत महत्वपूर्ण कहें एक ऐसा पार्ट है कि समय है तो हम हैं, अगर समय ही नहीं रहता तो हम भी नहीं रहते, है ना। तो welcome करना चाहूंगा आप सभी को Personality Development Training में। मेरा वॉइस और स्क्रीन दोनों विजुअल है सर, एक बार कंफर्म कर दें फिर मैं
जी सर, वॉइस और स्क्रीन दोनों विजिबल है सर। एक बार सर हैंड राइज करवा लेंगे सर, कौन ध्यान से सुन रहे हैं कौन नहीं सुन रहे हैं सर।
अब शेयर कर चुका हूं सर, बाद में करना पड़ेगा।
ओके सर, ओके सर.
शेयर करते समय पार्टिसिपेंट दिखता नहीं है ना। ओके, तो thank you so much everyone, welcome back on इस in the good morning meeting. और आप सभी से मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आज हम आप सभी से बात करेंगे पर्सनालिटी डेवलपमेंट की। पर्सनालिटी की अगर मैं बात करूं तो देखिए क्या होता है, आज हमने बहुत सारे प्रोफेशन में काम करने वाले को व्यक्ति को देखा है, चाहे वो कलेक्टर हो, चाहे वो एसपी हो, चाहे वो किसी भी हायर पोस्ट पे काम करने वाला अथॉरिटी हो, लेकिन उनकी पर्सनालिटी एक अलग पर्सनालिटी होती है, लेकिन एक नेटवर्कर की पर्सनालिटी अलग पर्सनालिटी होती है। नेटवर्कर चाहे एक महीने का एक रुपया भी ना कमा रहा होगा, लेकिन उसका पर्सनालिटी जबरदस्त होना चाहिए। पर्सनालिटी का मतलब केवल कपड़ा पहनना नहीं होता है। बहुत सारे साथी बोलते हैं कि अच्छा कपड़ा पहन लो, अच्छा टाई लगा लो, अच्छे घड़ी पहन लो, दाढ़ी बनी होनी चाहिए, अच्छे बाल बने होना चाहिए, तो मेरा पर्सनालिटी, नो डाउट पर्सनालिटी होना भी चाहिए। ऐसा नहीं मैं कहूँगा कि बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आपको अच्छे कपड़े नहीं पहनना है, आयरन कपड़े नहीं पहनना है, आपको आपके पास अच्छी घड़ी नहीं होना चाहिए, अच्छे कपड़े नहीं होना, ऐसा नहीं है। तो सारी चीजों को आज हम समझेंगे कि ओवरऑल नेटवर्क मार्केटिंग में पर्सनालिटी को हम कैसे डेवलपमेंट करें। और देखिए कोई भी लीडर आपसे तभी जुड़ना चाहेगा जब आपका बेटर पर्सनालिटी होगा। तो इन पर्सनालिटी डेवलपमेंट के अंदर क्या आ गया, क्या क्या आता है, हम एक एक चीजों के बारे में बात करेंगे। पर्सनालिटी प्रभावशाली तरीके से अपनी बात को रखें। कम्युनिकेट इफेक्टली। इफेक्टली का मतलब क्या होता है? जब हम किसी की बात को रखते हैं या किसी बात को हम रखते हैं तो हमारी बातों में क्या कॉन्फिडेंस है, क्या वो एनर्जी है, क्या वो जोश है, क्या वो जुनून है, और कॉन्फिडेंस लेवल होना चाहिए। मैंने बहुत सारे लीडर को देखा है, जब वो प्लान दिखाते हैं तो वो जो कम्युनिकेट करते हैं तो इतना प्रभावी तरीके से कम्युनिकेट नहीं कर पाते हैं, मतलब सामने वाला अट्रैक्ट नहीं हो पाता है। इफेक्टिव का मतलब होता है कि कभी भी आपके मन में हेजिटेट नहीं होना चाहिए, डर नहीं होना चाहिए, जो भी बात रखें। आज आप मेरे पास किसी को भी बैठा दीजिए, चाहे वो किसी भी प्रोफेशन से बिलोंग करते हों, किसी भी एज क्राइटेरिया से हों, लेकिन मैं सभी के साथ उसी कॉन्फिडेंस के साथ, वही वही विश्वास के साथ अपने कंपनी का बिजनेस प्लान उनके साथ शेयर करूँगा, साझा करूँगा। लेकिन आज मैंने बहुत सारे अधिकतर लोगों को देखा है कि वो कम्युनिकेट इफेक्टिवली नहीं कर पाते। इसका कारण क्या है? लैक ऑफ नॉलेज। इसका कारण है lack of practice, lack of experience, lack of training meeting, है ना। तो दोस्तों, जब हम तभी हम कम्युनिकेट इफेक्टली कर पाएंगे जब हम सिस्टम के बारे में अधिकतर नॉलेज इकट्ठा करेंगे। नॉलेज ही वो एक ऐसा कुंजी है। मान के चलिए आपके टीचर ने आपको बोला है कि सर कल का होमवर्क करके लाना है, कल आपको इस चैप्टर को सुनाना है या इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर सेशन रहेगा, और नेक्स्ट डे आप टीचर के पास जाते हैं, टी, टीचर आपसे क्वेश्चन आंसर भी करना शुरू कर देता है। लेकिन दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि टीचर आपसे जब क्वेश्चन करता है तो बहुत सारे बच्चे इफेक्टिवली तरीके से उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर दे देते हैं, क्योंकि इन्हें उन्होंने जब टीचर बोला था कि इसको लर्न करके आ, आना है, तो वो सभी बच्चे उसको लर्न करके आए थे, और बहुत सारे बच्चा उसको लाइटली ले लिए कि लर्न नहीं करते हैं। तो इसीलिए मैं सभी लीडर से बोलना चाहूंगा कि अगर आपको कम्युनिकेशन इफेक्टली करना है तो लगातार आपको ट्रेनिंग मीटिंग में आना पड़ेगा, लगातार सीखना पड़ेगा, लगातार अपने टीम लीडर के साथ कम्युनिकेट करना पड़ेगा, बात करना पड़ेगा, तब जाकर के वो कॉन्फिडेंस आएगा। लगातार आपको बिजनेस प्लान दिखाना पड़ेगा, है ना। मैं थोड़ा सा और एग्जांपल आपको लेकर चलता हूँ, है ना, कि जब किसी ने फर्स्ट टाइम सब्जी बनाया होगा, है ना, तो उसको ये बात पता कैसे चला कि नमक पहले डालते हैं या नमक बाद में डालते हैं, है ना। तो किसी ने तो ये चीज का अनुभव किया होगा ना कि सब्जी बनाते समय नमक पहले ही डालते हैं, बाद में नहीं डालते, है ना।
तो वही चीजें हैं। और नमक कितना डालना है और कितने कितना उसमें ऑयल डालना है, कितना छौंका लगाना है, स्टेप बाय स्टेप किसी ने तो सबसे पहले उसको करके अनुभव किया होगा। तो जब हम कोई चीज अनुभव करते हैं ना अपने जीवन में, है ना, वो कौन लोग हैं जिनको सब्जी खाने का टेस्ट मिला, और टेस्ट मिला तो उन्होंने टेस्ट किया कि नहीं नमक पहले डालना है बाद में डालना है। तो इसी तरीके से जीवन है, जब जीवन में आप छोटी-छोटी चीजों को सीखते हैं, प्लान दिखाना सीखते हैं और बिजनेस की पूरी क्राइटेरिया को सीखते हैं, तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है और वहां से आप कम्युनिकेट कर पाते हैं इफेक्टली। तो जब तक सीखेंगे नहीं सर तो जीतेंगे नहीं सर। अब कम्युनिकेशन और किस तरीके से आप इफेक्टिव कर सकते हैं, जैसे दूसरों की बात ध्यान से सुने। आज नेटवर्कर की सबसे बड़ी समस्या होती है किसी की बात को सुनते नहीं है, अपनी ही अपनी बात रखना चाहते हैं, अपनी ही अपनी बात को बताना चाहते हैं, कहना चाहते हैं। ये सबसे बड़ी नेटवर्कर की एक प्रॉब्लम होती है। दूसरों की बातें को सुने। आज एक मैं एटी ट्वेंटी का रूल बना बताता हूँ। आज मैंने जब से नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री में आया, पहले मैं भी बहुत बोलता था, कोई सब्जेक्ट में किसी को चुप कराने में बहुत मजा आता था मुझे, अपनी बात ही अपनी अपनी बात कहने में मुझे बहुत मजा आता था। लेकिन जब से मैं इस इंडस्ट्री में आया तो आज मैं ट्वेंटी परसेंट बोलता हूँ और अस्सी परसेंट सुनता हूँ। अगर आपने इस एट्टी ट्वेंटी परसेंट का रेशियो ले लिया तो इस नेटवर्क मार्केटिंग में आपको डायमंड बनने से कोई रोक ही नहीं सकता। बोलने की प्रैक्टिस करें सर, बोलने की बोलने की प्रैक्टिस इन द सेंस क्या है कि कोशिश करें कि जब भी आपको जूम मीटिंग में मौका मिले तो कम से कम कुछ बोलें, या तो आप अपना पर्सनल सेशन चलाएं। जब आप पर्सनल सेशन चलाएंगे छोटा-छोटा, वहां पे दस मिनट का, बीस मिनट, तीस मिनट का, और जब आप खुद प्रेजेंट करेंगे ना, कहते हैं कि क्लासरूम में जाने के बाद उस टीचर को कॉन्फिडेंस आ जाता है कि यार मैं इस क्लास का अध्यापक हूँ, तो वो व्यक्ति बड़े कॉन्फिडेंस के साथ अपने उन बच्चों को पढ़ाता है। तो उसी तरीके से जब आप अपने टीम में छोटे-छोटे मीटिंग आप ऑर्गेनाइज करेंगे, चाहे वो एप्लीकेशन ट्रेनिंग हो, चाहे तो वो प्रोडक्ट ट्रेनिंग हो, चाहे तो वो बिजनेस लेवल का ट्रेनिंग हो, तो वहां से क्या है आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा और वहां से आपकी बोलने की प्रैक्टिस बढ़ेगी। जब बोलने की प्रैक्टिस बढ़ेगी तभी जा करके आप आने वाले दिन में बड़ा लीडर बनेंगे। और अगर आप बोलने की आदत नहीं डालेंगे, कल के डेट में आप डायमंड बन जाएंगे, प्लेटिनम बन जाएंगे, गोल्ड बन जाएंगे, और कहीं भी आपको स्टेज शेयर करने का मौका मिला या स्टेज में कुछ अपना अनुभव रखने का मौका मिला, तो अगर आप बोल भी नहीं पाएंगे तो फिर उस लीडरशिप का क्या है।
आई कांटेक्ट बेहतर रखें। जब भी किसी से बात करें वन टू वन या फेस टू फेस, तो उनसे आई कांटेक्ट हमेशा रखें। मैंने बहुत सारे लीडर को देखा है, जब बात करते हैं तो अपनी नजरें को झुका कर रखते हैं, नजर इधर उधर फेरते हैं। उससे क्या है, सामने वाले व्यक्ति को ये प्रतीत होता है यार इस व्यक्ति के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, इसलिए ऐसा बात कर रहा है। और जब नजर से नजर मिला करके बात करेंगे तो डेफिनेटली सामने वाला व्यक्ति बोलेगा कि यार इस बंदे के अंदर नॉलेज है, इस बंदे के अंदर बहुत बेहतर नॉलेज है। अपनी नॉलेज को बढ़ाएँ। नॉलेज बढ़ाएगा कैसे? जब आप ट्रेनिंग मीटिंग में अपने डिस्ट्रीब्यूटर को लेकर आएँगे। आप सोचते हैं मैंने उसको पाँच सौ नब्बे रुपये लगवा दिया है, है ना, या तो मैंने टी शर्ट से उसको ज्वाइन करवा दिया है, अब वो व्यक्ति कैसे भी करके, कैसे भी करके कामयाब हो जाए, कैसे भी करके सफल हो जाए। इम्पॉसिबल है सर, पॉसिबल हो ही नहीं सकता जब तक आप अपने नॉलेज को नहीं बढ़ाएँगे। मुझे वो दिन याद है जब तीन सितंबर 2021 को मुझे बिजनेस मिला था। मैं लगातार इस कंपनी के बारे में सीखता रहा, सीखता रहा, सीखता रहा, सीखता रहा, सीखता रहा, सीखता रहा, और आज भी मैं सीख रहा हूँ। और कॉम्प्लीमेंट ना देना ना बोलें। कॉम्प्लीमेंट इन द सेंस क्या है, जब भी आप किसी से बात करें, वाह सर आपका जो बात करने का स्टाइल है बहुत अच्छा है सर, आपका जो समझाने का तरीका है बहुत अच्छा है सर, आपका जो क्वेश्चन करने का तरीका है बहुत अच्छा है सर। तो कुछ ना कुछ कॉम्प्लीमेंट बातचीत करते समय जरूर दें। कॉम्प्लीमेंट देने से कहने का मतलब है कि किसी का तारीफ करने से, किसी को अप्रिसिएट करने से सामने वाला व्यक्ति ये समझता है कि आप एक अच्छे और कुशल व्यक्ति हैं, आपका जो कम्युनिकेशन स्किल है वो बहुत बेहतर है। तो कम्युनिकेशन का मीन्स ये नहीं होता, पर्सनालिटी डेवलपमेंट का ये मतलब ये नहीं होता है कि अच्छा कपड़ा पहन लेने से, अच्छा टाई लगा लेने से, अच्छा कोट पहन लेने से पर्सनालिटी बन जाती है। नहीं, ये जो बातें मैं कर रहा हूँ इनको आप सभी ध्यान रखिएगा। सही शब्दों का प्रयोग करना, कोशिश करें शब्द, शब्द छोटे शब्द हों, सटीक शब्द हों, और उस शब्द का जो कहते हैं कि घाव लगे वो गंभीर लगे, है ना, चोट लगे वो गंभीर लगे। मतलब शब्द तो छोटा है लेकिन उसका मायने बहुत हम्म, बढ़िया निकल रहा है, उसका मायने बहुत खतरनाक निकल रहा है। तो ऐसे शब्दों का भी आप चयन कर सकते हैं। दूसरा चीज होता है पर्सनालिटी डेवलपमेंट में दोस्तों, बी पॉजिटिव ऑलवेज। एक नेटवर्कर की अगर मैं बात करूँ ना, चाहे वो कंपनी से लेकर हो पॉजिटिव रहना, अपने अपलाइन को लेकर पॉजिटिव रहना, अपने सिस्टम को लेकर पॉजिटिव रहना, अपने सिस्टम के ट्रेनिंग मीटिंग को लेकर के पॉजिटिव रहना, हमेशा सकारात्मक सोचे।
ऑलवेज बी पॉजिटिव रहें, हमेशा सकारात्मक सोचें। आज 90% लीडर इसलिए नेटवर्क मार्केटिंग में असफल हो जाते हैं दोस्तों, इसी यूटेक बिजनेस में असफल हो जाते हैं क्योंकि वो हमेशा नकारात्मक सोचते हैं। उनको ये विश्वास ही नहीं होता कि ये कंपनी मेरे लिए बेहतर बना है, इस कंपनी में मैं बेहतर कर सकता हूँ, इस कंपनी में मैं अपने रैंक को हासिल कर सकता हूँ, इस कंपनी में बहुत अच्छा कर सकता हूँ। क्योंकि वो हमेशा एक इंसान की प्रकृति होती है ना दोस्तों, अगर हम poor class middle class family से बिलोंग करते हैं तो हमारे जो आसपास के एरिया में है ना 90% लोग हमें निगेटिव बोलने वाले, समझाने वाले। अगर हम बोलेंगे यार मैं ये करने वाला हूँ, अरे तू ये मत कर, फैल हो जाता है, कोई मतलब नहीं है, झूठ है, फरेब है, बकवास है, ऐसी चीजें। मतलब अगर हम किसी से सजेशन लेने भी जाते हैं ना, अगर हम किसी से ये बोलने जाते हैं ना कि यार मैं ये बिजनेस शुरू करने वाला हूँ, ये स्टार्टअप करने वाला हूँ, तो सामने वाला व्यक्ति हमें दस पाँच पॉइंट बता करके उसमें भी निगेटिव कर देता है। तो हमारा दिमाग में नाइन्टी परसेंट से अबव आज जो एनर्जी है वो निगेटिव एनर्जी है। और जहाँ पे निगेटिव एनर्जी होता है तो वहाँ पे पॉजिटिव का फिर बैलेंस बन नहीं पाता है। आपके दिमाग में दस परसेंट आप सकारात्मक हो, नाइन्टी परसेंट आपके अंदर निगेटिव एनर्जी है। चाहे वो कंपनी के पे आउट से लेकर के हो गया, कंपनी के सर्विसेज से रिलेटेड हो गया, अपलाइन से रिलेटेड हो गया, प्रोडक्ट से रिलेटेड हो गया, तो फिर आप सफल नहीं हो सकते। हमेशा एक नेटवर्कर की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, हर वक्त आपको सकारात्मक सोचना है सर, पॉजिटिव सोचना है। और एक सकारात्मक सोचने वाला ही इंसान आ, उसका पर्सनालिटी अच्छा होता है। नकारात्मक सोचने वाला व्यक्ति का पर्सनालिटी कभी भी अट्रैक्टिव नहीं होता है। तो पर्सनालिटी का मतलब केवल ये नहीं होता है कि हम कप, अच्छा कपड़ा पहन ले तो हमारा अच्छा पर्सनालिटी है। बी पॉजिटिव रहना हमें, है ना। जब भी आपसे कोई मिले तो ग्रेटफुल बने, ऐसे मिले कि उसको लगना चाहिए कि यार ये इंसान से मिला था ना, कुछ ना कुछ इस आदमी में बात है, कुछ ना कुछ इस व्यक्ति में मेरे को लगा, अलग लगा, यार कमाल का बंदा है यार, ऐसा बंदा मैंने देखा ही नहीं, बहुत ही जबरदस्त बंदा है। मोटिवेशन करें, है ना, मेडिटेशन करें। मेडिटेशन का मतलब क्या होता है कि मेडिटेशन का मतलब ये होता है जैसे सुबह सुबह उठते हैं तो ध्यान को एकाग एकाग्रचित करें। जैसे आप मेडिटेशन में सुबह सुबह उठकर ओम का उच्चारण कर सकते हैं, ध्यान लगा सकते हैं, अपने इष्ट देव का ध्यान लगा सक, अपने आराध्य का ध्यान लगा सकते हैं, और अपने जो फोकस है उसको एक जगह रख के एकाग्रचित करें। इससे क्या होता है, जो आप पूरे दिन डिस्ट्रैक्ट रहते हैं, अपने गोल से डिस्ट्रैक्ट रहते हैं, अपने टारगेट से डिस्ट्रैक्ट रहते हैं, आप करना तो चाहते हैं काम लेकिन पूरा दिन और किसी कामों में उलझ के रह जाते हैं। तो जब आप मेडिटेशन करेंगे तो आपका जो एकाग्रचित होगा वो एक जगह फोकस होगा, एक जगह केंद्रित होगा। हमेशा अच्छा सोचें। देखिए क्या है कि आज दुनिया तो सबके लिए बुरा ही सोचती है, लेकिन अगर एक नेटवर्कर भी अपने टीम पार्टनर के लिए, अपने ड्रीम के लिए, अपने टीम के ड्रीम के लिए अगर गलत सोचने लग जाए तो फिर वो सफल हो ही नहीं सकता। एक अच्छा अट्रैक्टिव पर्सनालिटी हमेशा दूसरों के बारे में, अपने बारे में अच्छा ही सोचता है, वो कभी किसी के बारे में बुरा नहीं सोचता है। ध्यान करो। ध्यान का मतलब वही है कि देखो, अगर आप कोई काम कर रहे हो, मान के चलिए आपने कोई टारगेट बनाया है कि मुझे आज सुबह दस बजे से ग्यारह बजे तक मेरे डायरेक्ट लीडर को कॉल करना है, तो आपको इस बात का ध्यान रहना चाहिए, इस बात का आपको फोकस रहना चाहिए कि आज मैंने दस से ग्यारह किससे बात करने की कोशिश किया है, है ना, या तो क्या मैंने अपने कैलेंडर में मेंटेन किया है। तो उस ध्यान से आपको उस काम को कंप्लीट करना, ऐसा नहीं है कि फिर उस काम के बीच में आपका कोई दूसरा डिस्ट्रैक्शन आना चाहिए। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों, टाइम मैनेजमेंट, समय का सदुपयोग। आज मोस्ट ऑफ the people इसी चौबीस घंटे में कुछ लोग अमीर हैं, कुछ लोग गरीब हैं, कुछ लोग मिडिल क्लास हैं, कुछ लोग तो ऐसे हैं कि इस ठंड भरी मौसम में रोड किनारे तंबू लगा करके और अपने बीवी बच्चों के साथ जीवन यापन करते हैं। तो टाइम मैनेजमेंट, समय का सदुपयोग करना बहुत जरूरी है। आज कहते हैं समय की कीमत उस व्यक्ति से पूछो जिस व्यक्ति को इमरजेंसी टाइम पे हॉस्पिटल पहुँचाया जा रहा है, और एक एक सेकेंड उस व्यक्ति के लिए, एक एक नैनो सेकेंड, एक एक माइक्रो सेकेंड उस व्यक्ति के लिए कितना कीमती होता है। कि हो सकता है कि अगर वो पाँच मिनट बिफोर पहुँच जाए, कभी कभी ऐसा भी सिचुएशन होता है कि डॉक्टर हमसे कहता है कि पाँच मिनट पहले ले आते तो शायद मैं कुछ कर सकता था, शायद किस इस व्यक्ति का कुछ हो सकता था। तो समय की कीमत हमें उस समय समझ में आती है। समय की कीमत उस समय पहुँचना जिस समय आप एग्जामिनेशन हॉल में दस मिनट लेट पहुँचे हो और आपको एग्जाम देने के लिए एंट्री नहीं मिल रही है, समय की कीमत उस समय पहुँच आप समझेंगे। समय की कीमत उस समय आप समझेंगे जिस समय आपका गाड़ी सात बज के पाँच मिनट में था और आप पहुँचे सात बज के दस मिनट, तो पाँच मिनट की कीमत उस समय आपको समझ में आएगी। तो दुनिया में, इस दुनिया में एक नेटवर्कर के पास आ, कहते हैं मल्टीप्लिकेशन ऑफ टाइम। आज बहुत लोग बोलते हैं कि समय केवल चौबीस घंटा होता है, लेकिन मैं कहता हूँ कि चौबीस घंटा नहीं होता है, हजारों और लाखों और करोड़ों घंटा होता है। एक दिन में जो समय होता है वो हजारों लाखों करोड़ों घंटे होते हैं।
एक नेटवर्कर को हमेशा अपने समय का सदुपयोग करना चाहिए। साथियों, सबसे पहले इम्पोर्टेंट वर्क पहले करें। मैं हमेशा बोलता हूं, आप सभी को आज भी बोलता हूं कि टू do list बनाएं। अगर आपको जीवन में सफल होना है तो एक टू do list का डायरी बना लें। उसमें आपका आज कौन कौन सा काम किस टाइम में करना है उसको आप अपने डायरी में लिख लें। मान के चलिए सबसे इम्पोर्टेंट वर्क कौन से है आपके काम का। सबसे इम्पोर्टेंट काम है प्लान दिखाना, सबसे इम्पोर्टेंट काम है आपको सेल्स क्लोजिंग करना, या तो ऑब्जेक्शन हैंडलिंग करना, या तो फॉलोअप करना, या तो नया डिस्ट्रीब्यूटर से बात करना, एफआईएम करना, बेसिक ट्रेनिंग देना। जो भी जो इम्पोर्टेंट काम है उसको सबसे पहले कर लें। डेडलाइन तय कर लें। डेडलाइन तय करने का एक मैं अच्छा तरीका आपको बताता हूँ कि मान के चलिए कभी-कभी क्या होता है कि जैसे हमारा कुछ खेल ऐसा होता है कि एक घंटे का ही खेल होता है, है ना, कि एक घंटे में इस खेल को समाप्त करना है, ठीक है। या कभी-कभी ऐसा होता है कि जहाँ पे हमें पहुंचना है तो हमें एक टाइम होता है कि अगर मेरा सात बजे ट्रेन है तो मुझे छह बजकर के पचास मिनट में ही पहुंचना है, तो कभी-कभी डेडलाइन होता है। तो जब भी कोई काम को शुरू करें ना तो आप उसका एक समय निर्धारण कर लें, ठीक है। और समय निर्धारण करने का मैं एक आपको अच्छा तरीका आज बताता हूँ। एक घंटा अगर आपने किसी भी चीज के लिए फिक्स किया है, मान के चलिए आप अपने लेवल वन में कॉलिंग करने का आपने टाइम फिक्स किया है ग्यारह से बारह तक, तो आप ये क्या करें, आप अपने अलार्म को लें, मोबाइल को, और मोबाइल में दस से ग्यारह का एक अलार्म कर दें और दस से ग्यारह के बीच में काम करते रहें। कोई भी कॉल आ जाए, कोई भी मैसेज आ जाए, आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, फोन है ना, आपको अपना कॉलिंग करते रहना, करते रहना, करते रहना, करते रहना एक घंटा। और जब एक घंटा हो जाएगा, आपका मोबाइल जब अलार्म बजेगा तो उस टाइम पे अपने काम को वहीं पे फिनिश कर दें। तो इससे क्या होगा कि आपका जो फोकस होगा वो केंद्रित हो जाएगा और एक घंटा आप प्रॉपर काम कर पाएंगे। सुबह जल्दी उठें दोस्तों। आज कम खाने से और कम सोने से कोई नहीं मरा है। कोई भी कम खाने से और कम सोने से कोई भी व्यक्ति मरा नहीं है इस दुनिया में, ठीक है। मरा वो व्यक्ति है जो ज्यादा सोता है, जो ज्यादा खाता है। ये बात ध्यान रख लो। ये मेरी गुरु ने मेरे को बात बोला था, है ना, कि थोड़े दिन अगर तुम कम खा लोगे, थोड़े दिन अगर तुम कम सो लोगे तो मर नहीं जाओगे। आज पता है दोस्तों, इंसान जो इंसान की जो उत्पत्ति हुई है ना, इंसान का जन्म ही संघर्ष के लिए हुआ है, इंसान का जन्म ही कुछ अलग करने के लिए हुआ है, कुछ विशेष करने के लिए हुआ है। लेकिन आज बहुत सारे व्यक्ति विशेष उठते ही नहीं है सुबह सुबह, मेहनत ही नहीं करना चाहते। सफलता तो चाहते हैं, कामयाबी की तो उनको चाहत रखने वाले व्यक्ति हैं, ड्रीम को तो पूरा करने वाले व्यक्ति हैं, लेकिन सुबह सुबह नहीं उठते हैं। अलार्म लगने के बावजूद भी नहीं उठते हैं। इसलिए नहीं उठ पाते हैं क्योंकि उनके सपने उनको उठने नहीं देते। उनके सपने खोखले सपने हैं, वो झूठे सपने देखे हैं, उनका ड्रीम नहीं है। उनको अगर जीवन में बड़ा करना होता तो सुबह उठना लाजमी है, सुबह उठ करके वो ट्रेनिंग मीटिंग देते हैं। एक घंटा एक्सरसाइज जरूर करें, चाहे तो आप योगा कर लें, प्राणायाम कर लें या वॉकिंग कर लें, दौड़ लगा लें, अगर जिम ज्वाइन कर सकते हैं जिम ज्वाइन करें। अपने शरीर को कुछ समय जरूर दें, क्योंकि शरीर बहुत इंपॉर्टेंट है। कहते हैं कि अगर ये शरीर है तभी तो हम बड़े लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, बड़े-बड़े कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। आज मैंने देखा है दिन भर लोग घर में बैठ के खाते रहते हैं, ना तो एक मिनट के लिए अपने शरीर को देते हैं। अगर ये शरीर ही स्वस्थ नहीं रहा, अगर ये शरीर ही मजबूत नहीं रहा, तो हम जंग कैसे जीतेंगे, हम इतना बड़ा रेस कैसे जीतेंगे। तो एक बात हमेशा ध्यान रखना, पर्सनालिटी अच्छा कपड़े पहनने से नहीं होता है। पर्सनालिटी का मतलब ये सारी चीजें होती हैं जितनी भी बातें मैंने आपसे बोल रहा हूं। अब अगले चलते हैं, अगले, अगले बी मोर एंथुजियास्टिक। एंथुजियास्टिक का मतलब क्या होता है? जोश से भरे रहे। एंथुजियास्टिक क्या होता है? आपने देखा है, कभी-कभी आपने किसी लीडर को देखा होगा, कोई मोटिवेशन ही नहीं, ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति है तो, लेकिन थोड़ी देर देखने में समझ में आता है इसके अंदर कुछ भी नहीं बचा है, कोई मोटिवेशन नहीं। हमें हमेशा एंथुजियास्टिक रहे। एंथुजियास्टिक का मतलब जोश से भरे रहे। आप दो तरीके के बच्चे होंगे, देखे होंगे कि एक बच्चा बिल्कुल मायूस बैठा है, ना तो खेलता है ना तो कुछ होता है, और एक बच्चे को देखा होंगे कि वो खिलखिलाता रहता है, जोश से भरा रहता है, वो कुछ ना कुछ एक्टिविटी करता रहता है। तो अगर नेटवर्कर हैं आप और अगर आपको एक अच्छा अट्रैक्टिव पर्सनालिटी चाहिए तो आपके अंदर एनर्जी होना चाहिए, आपके अंदर जोश होना चाहिए, आपके अंदर एक्साइटमेंट होना चाहिए, है ना। और जोश से हमेशा आप भरे रहने होने चाहिए, तभी जाकर के एक अच्छा पर्सनालिटी और अट्रैक्टिव पर्सनालिटी बन पाता है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें, बी पेशेंस इन लाइफ। जीवन में धैर्य रखें। जो लोग धैर्य नहीं रखते हैं वो फेल हो जाते हैं, वो नाकामयाब हो जाते हैं।
साथियों, धैर्य का मतलब क्या है? धैर्य का मतलब क्या है, इस चीज को हमें समझना है। जब आप किसी भी बिजनेस को शुरू करते हैं तो उस बिजनेस में साथियों स्टार्टिंग के दिनों में जो नतीजा होता है, जो रिजल्ट होता है, वो बहुत छोटा होता है। आपका चेक इनकम जो होता है वो बहुत छोटा होता है। आप जो पैसा कमा रहे होते हैं वो बहुत छोटा होता है। तो बहुत सारे लोग, अगर मैं बात करूं इस नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री में, more than 50% leader patience खो देते हैं, धैर्य को खो देते हैं और इस बिजनेस को लेफ्ट करके चले जाते हैं कि यार ये तो मेरी जिंदगी में नहीं बना। पेशेंस रखना होगा। आप कोई यहाँ पे नौकरी करने नहीं आया कि आपका फिक्स पे आउट यहाँ पे बनेगा, है ना। और नौकरी करने से बेसिक आपकी जरूरतें जरूर पूरा हो सकती है, जीवन में कभी ख्वाहिशें पूरा नहीं होगा। तो जीवन में धैर्य रखें। स्टार्टिंग के दिनों में जब भी मैं भी यूटेक बिजनेस को स्टार्ट किया था तो मेरा स्टार्टिंग लमसम सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ का चेक बना था पहले महीने का, दूसरे महीने का अठारह सौ बना था, फिर थोड़ा सा बढ़ा था। तो इस प्रकार से मेरा स्टार्टिंग हुआ था इस बिजनेस में। बट मैंने पेशेंस रखा। मुझे एक बात पता था कि अट्ठाईस सौ आया है, एक लाख भी आएगा, डेढ़ लाख भी आएगा, दो लाख भी आएगा। आज बहुत सारे लोग अपने इस बिजनेस में धैर्य खो देते हैं और बहुत जल्दी इस बिजनेस से डिसीजन ले लेते हैं कि यार ये बिजनेस मेरे बस की बात नहीं है, मैं तो यहाँ पे ब्रॉन्ज तो बन गया हूँ लेकिन अब सिल्वर मैं नहीं बन पा रहा हूँ, मैं गोल्ड नहीं बन पा रहा हूँ, मैं प्लेटिनम नहीं बन पा रहा हूँ। पर्सनालिटी का मतलब है धैर्य रखना। अगर एक अट्रैक्टिव पर्सनालिटी हमेशा धैर्यवान होता है, हमेशा उसको संतोषजनक होता है। एक टेस्ट मैच की मैं बात करूं तो एक दिन में नब्बे ओवर की गेंदबाजी होती है दोस्तों, है ना। और नब्बे ओवर फेस करना कोई छोटी बात नहीं होती है। नब्बे ओवर एक दिन में बॉलिंग करना कोई बहुत छोटी बात नहीं होती है। लेकिन एक जब टेस्ट मैन में बैट्समैन जाता है ना टेस्ट मैच खेलने के लिए, ट्वेंटी ट्वेंटी तो आपने देखा होगा कि लोग छक्के चौके उड़ाते हैं, लेकिन टेस्ट मैच में क्या होता है कि वो व्यक्ति को पता है कि अगर मुझे नब्बे ओवर पूरा खेलना है तो मुझे संयम रखना होगा अपने बैटिंग पे, अपने शॉट पे, है ना, अपने ड्राइव पे एकदम मुझे कंसंट्रेट करके करना होगा। तो वो बहुत सारे बालों को डिफेंस करता है, बहुत सारे बालों को वो रोकता है, बहुत सारी डिलीवरी को छोड़ देता है। वही जीवन है, कभी-कभी हम जो चाहते हैं वैसा नहीं होता है। प्रकृति हमेशा हमसे परीक्षा लेती है।
प्रकृति हमेशा हमसे परीक्षा लेती है। कभी-कभी आपने सुना होगा, बहुत सारे ऐसे कथाओं में आपने देखा होगा कि बहुत लोग ऋषि मुनि तपस्या करते हैं। तपस्या करते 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 कर बहुत सारे ऋषि मुनि भी तपस्या करते करते छोड़ देते हैं और हार जाते हैं कि शायद अब भगवान मेरे से प्रकट नहीं होंगे। लेकिन कुछ ऐसे भी संन्यासी हुए हैं, कुछ ऐसे भी हमारे तपस्या करने वाले व्यक्ति होंगे हुए हैं जिन्होंने भी जिद पे अड़ गया कि अब कुछ भी हो जाए भगवान को तो प्रकट होना ही पड़ेगा। और फाइनली भगवान प्रकट भी हुए हैं, उनको आशीर्वाद भी दिए हैं, उनका जो मनोकामना रहा वो भी पूरा हुआ है। तो जीवन में जो लीडर अपने पर्सनालिटी को अट्रैक्टिव करना चाहता है तो जीवन में उसको धैर्य रखना पड़ेगा। एक दिन में दोस्त सफलता नहीं मिला। मैं भी चाहता कि मैं भी चाहता हूँ कल डायमंड बन जाऊँ, लेकिन नहीं बना। मुझे भी कहते हैं सफलता एक दिन जरूर मिलती है, है ना, ऐसे ही कहते हैं ना, लेकिन एक दिन में नहीं मिलती है। एक दिन में सफलता नहीं मिलती है सर। आज बहुत सारे लोगों का सोच है मैं एक दिन में सब कुछ कर जाऊँ, एक दिन में मैं भी नहीं कर पा रहा हूँ। तो हमें धैर्य रखना पड़ेगा, अपने लक्ष्य के प्रति, अपने टारगेट के प्रति हमें धैर्यवान होना पड़ेगा। बी पेशेंस इन लाइफ। अगर हम लाइफ में पेशेंस रखना सीख गए तो हमें जीवन की सारी चीजें हमें मिले। Do yoga every day, हर रोज योग करें। योग करना बहुत जरूरी है आज के जीवन में, क्योंकि आज के लाइफ में डिस्ट्रैक्शन बहुत हो गया, भाग दौड़ भरी लाइफ है। आज सुबह सुबह हर व्यक्ति कोई मेट्रो में जा रहा है, कोई बस में जा रहा है, कोई ट्रेन में जा रहा है, टिफिन लेकर के जा रहा है आठ घंटे नौ घंटे के लिए। तो लाइफ रह कहाँ गया, जीवन रह कहाँ गया, भाग दौड़ भरी जिंदगी है। तो जितना भी समय मिले, दो मिनट चार मिनट, थोड़ा सा अपने ध्यान को केंद्रित करिए, योगा करिए, प्राणायाम करिए, उससे आपको, आपके शरीर को एनर्जी मिलेगा। आपका जो सोच है वो सकारात्मक की तरफ जाएगा, निगेटिव सोच आपकी तरफ से हट जाएगा। तो एवरी डे आप योगा करें, योग करें, प्राणायाम करें, इससे आपको बहुत सफलता मिलेगा जीवन में। एक अच्छा पर्सनालिटी के लिए ये भी बहुत जरूरी है। आगे हम, हम बात करेंगे माइंडसेट की, नजरिया। नजरिया बहुत इंपॉर्टेंट है। नजरिया है ना, कहते हैं नजर का तो इलाज है दोस्तों, लेकिन नजरिया का कोई इलाज नहीं है, है ना। नजर का तो इलाज किया जा सकता है, लेकिन नजरिया का कोई इलाज नहीं। आपका नजरिया क्या है, आपका माइंडसेट क्या है, आप इस यूटेक बिजनेस को किस नजरिया से देखते हैं? आपको लगता है कि इस बिजनेस में सफल हो पाऊंगा कि नहीं हो पाऊंगा? आपको लगता है कि मैं बिजनेस पार्टनर बन पाऊंगा कि नहीं बन पाऊंगा? आपको लगता है कि मैं यहाँ से बड़ा टीम बना पाऊंगा कि नहीं बना पाऊंगा? Everything is depending on माइंडसेट। मैं बहुत समय की बात बताता हूँ, जब हम स्कूल जाया करते थे तो मेरी जर्नी स्टार्ट हुई। मैं हमारे गांव से 11 किलोमीटर साइकिल रन करके और पढ़ाई करने जाया करता था। 11 किलोमीटर आना, 11 किलोमीटर जाना। तो कई दफा हम उस साइकिल में चलते चलते सोचा करते थे कि यार कहीं साइकिल पंचर ना हो जाए, पंचर ना। और कई दफा ऐसा हुआ है कि हम सोचते रहे सोचते रहे और थोड़ी देर बाद साइकिल पंचर भी हो जाती थी। तो जो आप सोचते हो ना, कहीं ना कहीं वो चीजें हैपनिंग हो ही जाता है, ये मान के चलिए। ये माइंड इतना पावर है और इसका मैं सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपको आज के एक एग्जाम्पल के माध्यम से, उदाहरण के माध्यम से बताना चाहूंगा। एक विदेश की बात है और वहां पे एक व्यक्ति को सजा सुनाया गया है ना। तो उन्होंने डिसाइड किया कि यार इसको थोड़ा सा आसान मौत देते हैं हम लोग, है ना, थोड़ा सा आसान मौत देते हैं। तो उन्होंने किया ठीक है, क्या आसान मौत। तो उस व्यक्ति को बोला गया कि आपको फांसी तो नहीं लगाया जाएगा, लेकिन कुछ आसान हम आपको मौत देंगे, है ना। तो सामने वाले व्यक्ति का जब ऊपर से आंख में पट्टी, काला पट्टी बंधा था, उसको खोला गया और उसको एक कोबरा, कोबरा जो अपना स्नैक होता है, सांप होता है, उसको दिखाया गया और उस व्यक्ति का आंख बंद कर दिया गया। और उस व्यक्ति को अब ये समझ में आया गया कि ये कोबरा सांप आकर के मुझे डसेगा और मैं मर जाऊंगा, है ना। तो दोस्तों वो व्यक्ति को कोबरा सांप ने नहीं डसा, वो जो फांसी देने वाले व्यक्ति है उसके पैर के नाखून के ऊपर एक सुई, कहते हैं एक नुकीली से सुई को चुभा दिया गया और वो व्यक्ति मर गया। वो व्यक्ति के शरीर ने जहर बना दिया उसके पूरे शरीर में और वो व्यक्ति खत्म हो गया तुरंत। उसके शरीर में जब उस व्यक्ति का मतलब पोस्टमार्टम किया गया और जब उसमें साइंस का रिजल्ट निकला तो उसमें एक चीज पता चला कि उसके शरीर ने पूरा जहर बना दिया। तो माइंडसेट ही सब कुछ है, नजरिया ही सब कुछ है, ये मान के चलिए। आप जो सोचते हैं ना वो होता है। आप सोचते हैं मैं डायमंड बनूंगा तो आप डायमंड बनोगे। आप सोचो कि मैं प्लेटिनम बनूंगा तो आप बनोगे। आप सोचो कि मैं गोल्ड बनूंगा तो बनोगे। नजरिया इज एवरीथिंग। आपका दिमाग में बहुत बड़ा पावर है और आपका दिमाग सबसे बड़ा। क्यों आज ऐसे ही मैं कहता हूँ, राम युग यहाँ रहा है, कृष्ण युग यहाँ ही रहा है और कितने ज्ञानी पुरुष भी बने हैं। तो नजरिया ही क्या है आज के डेट में ही आप हमारे प्रधानमंत्री जी को देख लो, योगी जी को देख लो, तो आज ऐसे ऐसे लीडर बने हैं जिनका नजरिया देश को आगे बढ़ाने का, इकोनॉमी को आगे बढ़ाने को है। तो जब आपका पर्सनालिटी कितना भी अच्छा हो, आपका नजरिया सही नहीं है, आप प्लान दिखाने गए हो किसी के घर में, है ना, और आपका नजर गलत है, किसी के वहाँ पे बहन है, किसी की बेटी है, किसी की बहू है, है ना, किसी की वाइफ है, आपका नजरिया सही नहीं है, तो आप एक अच्छे लीडर नहीं बन सकते हो, ठीक है। आप उनसे गलत कमेंट कर रहे हो, गलत व्यवहार कर रहे हो, गलत बातचीत कर रहे हो, तो माइंडसेट इज एवरीथिंग, नजरिया इज एवरीथिंग, है ना। नजरिया है तो आपका अच्छा बिजनेस स्टेब्लिश होगा, और अगर गलत नजरिया है तो मार भी खा जाओगे कहीं ना कहीं, है ना। तो हमेशा सकारात्मक सोचें, अच्छा सोचें, माइंडसेट बेहतर रखें, है ना। नेक्स्ट हम बात करेंगे develop leadership quality within you. अपने अंदर लीडरशिप क्वालिटी विकसित करें। लीडरशिप क्या होता है? लीडरशिप का सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहूंगा। सबसे बड़ा लीडरशिप होती है, आपने अपने माता जी को देखा हो, माँ के अंदर जो लीडरशिप होती है ना, वो दुनिया के किसी इंसान के अंदर लीडरशिप नहीं होती है। अपने माता जी को देखना कि हमेशा वो, जब हम छोटे छोटे थे या आप छोटे थे, हम सभी जब छोटे छोटे थे, तो कहीं ना कहीं हमारे माता जी हमारे हर हम हमारी हर एक छोटी छोटी जरूरतों को ध्यान रखते थे। कब बच्चा उठेगा, कब पानी देना है, खाना देना है, कैसे करना है, कपड़ा पहनाना, नहलाना है, सब कुछ। और आपने अपने परिवार में देखा होगा कि आपके माता जी सबको खाना खिला लेते हैं, बाद में खाना खिलाते हैं। कोई भी दिक्कत परेशानी होती है सबसे पहले वो उसको सॉल्व करते हैं, समझाते हैं सारी। फिर दूसरा सबसे बड़ा एक लीडरशिप की क्वालिटी बताऊं तो आपके घर के गार्जियन को आप देख सकते हैं, हो सकते हैं आपके दादाजी हों, हो सकते हैं आपके पिताजी हों, हो सकते हैं और भी कोई व्यक्ति हो सकता है जो घर के गार्जियन है। घर का गार्जियन अपने परिवार को कभी भी चैलेंजेस आता भी है या डिफिकल्टीज आता भी है, तो उस सिचुएशन में भी वो परिवार का मुखिया बहुत ही अच्छे तरीके से टैकल करता है, बहुत ही अच्छे तरीके से उन सिचुएशन को हैंडल करते हुए और उन सिचुएशन से अपने परिवार को बाहर निकालता है। लीडरशिप का मैं सीधे मतलब बोलता हूँ responsibility. You have to take the ownership. जब आपकी शादी होती है ना, तो बहुत लोग कहते हैं यार शादी होने का मीनिंग हम लोग अलग ही समझते हैं। और नो डाउट कभी कभी मैं भी समझा करता था जब शादी, तो हमें ये नहीं पता था कि यार शादी होने के बाद एक व्यक्ति का जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी होल लाइफ के लिए मेरे अंदर होना चाहिए। उसका सुख दुख का हर एक परिस्थिति में उसको कैसे सुख रख खुश रखना है, हर एक परिस्थिति में उसको कैसे टेक केयर करना है। तो जब आप टीम बनाते हो ना, तो एक अच्छा लीडर की अगर मैं बात करूं, जिस तरीके से घर की मुखिया की मैंने बात किया, माँ की मैंने बात किया, पिताजी की मैंने बात किया, उसी तरीके से आपको एज अ एक मुखिया की तरह अपने टीम का देखभाल करना पड़ेगा। अपने टीम में जो भी समस्याएं आए रहे हैं उनको आपको टेकल करना पड़ेगा।
कोई परेशानी आ रहा है उनको टेकल करना पड़ेगा, है ना। तो लीडरशिप क्वालिटी किसी के अंदर, मेरे पास ऐसा तो कोई दवाई नहीं है कि मैं जिसको घोल करके आपको पिला दूँ कि सर ये दवाई खा लो तो आप लीडर बन जाओगे। लीडर कौन बनता है? लीडर खुद से बनना पड़ता है। Leader is the ownership, leader is the responsibility, ज़िम्मेदारी। ज़िम्मेदारी किसी को दिया नहीं जाता है, हमेशा एक बात ध्यान सम, समझना, ज़िम्मेदारी किसी को दिया नहीं जाता, हमेशा ज़िम्मेदारी लिया जाता है, है ना। आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे भी अनलकी पर्सन रहते हैं जिनकी कम उम्र में उनके पिताजी का या माताजी का साया उठ जाता उनके दा के दामन से। तो एक बात ध्यान रखना, तो उन व्यक्तियों के अंदर, उन बच्चों के अंदर शुरू से ही, मतलब अर्ली एज में ही एक बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाता है अपने लाइफ को, अपने परिवार को, अपने सदस्यों को ड्राइव करने का, उनको हर एक सिचुएशन में सपोर्ट करने का। तो वो तो नैतिक एक प्राकृतिक खेल है, लेकिन आज हम अगर नेटवर्कर हैं और अगर हम नेटवर्कर होकर के हमने 10, 50, 100, 200, 300 लोगों का टीम बनाया है और अगर हम अभी तक वो लीडरशिप मेहनत नहीं कर रहे हैं, अपने अंदर वो क्वालिटी हम विकसित नहीं कर रहे हैं कि हम किसी को ट्रेनिंग में लेकर आ रहे हैं, हम किसी से बात कर रहे हैं, हम किसी को प्लान दिखाना बता रहे हैं, इनविटेशन करना सिखा रहे हैं, हम सेल्स क्लोजिंग करना सिखा रहे हैं, हम उनको इन यहाँ पे ऑब्जेक्शन हैंडलिंग करना सिखा रहे हैं। तो दोस्तों अपने अंदर लीडरशिप क्वालिटी आपको विकसित करनी पड़ेगी, तब जाकर के आप एक बेहतर और कामयाब और सफल लीडर बनेंगे। इस बात को हमेशा आप इंश्योर करें। रिस्पॉन्सिबिलिटी कभी किसी को दिया नहीं जाता, हमेशा लिया जाता है। तो पर्सनालिटी का मतलब आज आप लोग समझे होंगे कि अच्छा कपड़ा, अच्छा टाई, कोट पैंट पहनना तो है ही है, लेकिन अच्छा कोट पैंट, टाई पैंट पहन के कोई व्यक्ति लीडर नहीं बनता है। लीडरशिप की ये जितनी भी बातें मैं कह रहा हूँ, अगर ये ओनरशिप लेते हैं तो डेफिनेटली आप एक बेहतर लीडर कहलाएँगे और आपको लोग आने वाले दिन में फॉलो भी करेंगे, लोग आने वाले दिन में आपकी एडमायर भी करेंगे। लीडर के अंदर दृढ़ संकल्प होता है दोस्तों, जिसको हम डिटर्मिनेशन भी बोलते हैं। दृढ़ दृढ़ संकल्प का मतलब क्या होता है कि मतलब संकल्पित होता है एक लीडर है कि करना है तो मुझे करना है। जब इस यूटेक बिजनेस में आया ना तो बहुत सारे लोगों ने मुझे मना किया। मुझे ब्रॉन्ज डायरेक्टर बनने के लिए ना पंद्रह दिन लग गए, सॉरी तीन महीने लग गए। पंद्रह डायरेक्ट करने के लिए मुझे तीन महीने लग गए। तो जब मैं प्लान दिखाता था तो प्लान दिखाते समय मैं एक बात आपको बताता हूँ प्लान तो दिखाने में जाता था, प्लान दिखाता भी था, लेकिन लोग ज्वाइन नहीं करते थे। मेरे को क्या बोलते, दीपक भाई बहुत सारे कंपनी ऐसे आए बंद हो गए, तुम कौन सा नया कंपनी ले आए, तुम्हारे पास काम धाम नहीं है क्या दूसरा? तो मैं दृढ़ संकल्पित हो गया था कि करना तो है यूटेक बिजनेस ही, लोग आए या ना आए। लेकिन मैं लोगों को प्लान दिखाता गया, बहुत लोगों ने मुझे मना किया, बहुत लोगों ने मुझे कहा कि तुम्हारी कंपनी देखना तुम छह महीने में बंद हो जाएगी, देखना साल भर में बंद हो जाएगी, देखना दो साल में बंद हो जाएगी, देखना तीन साल में बंद हो गई। और आप सभी के आशीर्वाद से, प्यार से आज हम तीसरा एनिवर्सरी भी बना चुके हैं और चौथा साल हमारे कंपनी का रनिंग हो गया। तो एक लीडर जब दृढ़ संकल्प कर लेता है ना, चाहे अपने कामयाबी के लिए हो या अपने टीम के कामयाबी के लिए हो या अपने सपनों के लिए हो या अपने टीम के सपनों के लिए हो या अपने चेक इनकम के लिए हो या तो अपने टीम के चेक इनकम के लिए हो, जब कोई भी संकल्प आप ले लेते हैं ना, करना तो है, करना है, डू एंड डाई सिचुएशन है ना। अब जैसे आपने लगान पिक्चर देखा होगा कि वहाँ पे एक शर्त रखा गया था कि भाई अगर इन्होंने क्रिकेट मैच जीत गया तो उनका लगान माफ हो जाएगा। तो वहाँ पे क्या था, डू एंड डाई सिचुएशन. आज दोस्तों नो डाउट अगर आज हम पुअर क्लास फैमिली से बिलोंग कर रहे हैं, अगर आज मिडिल क्लास फैमिली से हम बिलोंग कर रहे हैं, तो आज हमारे पास भी डू एंड डाई सिचुएशन है। क्योंकि अब हमें जिंदगी कोई गारंटी और वारंटी तो देती नहीं है कि मैं दस साल जीऊँगा, मैं बीस साल जीऊँगा, मैं सौ साल जीऊँगा, मैं इस पृथ्वी पे अमर हो जाऊँगा, या तो मेरी साँसें कितने दिन तक यहाँ पे है, है ना। तो दृढ़ संकल्पित आपके पास जितना समय बचा है आप उस समय का कभी भी दुरुपयोग मत करो। दृढ़ संकल्पित हो जाओ अपने लक्ष्य के प्रति, अपने टारगेट के प्रति, अपने गोल के प्रति, और अपनी उन सभी चीजों को हासिल करके बताओ। तभी एक लीडर को अच्छा पर्सनालिटी मैं मानता हूँ। टीम वर्क, हमेशा टीम प्लेयर बने। आज मैं अगर इंडिया की मैं बात करूँ, आज महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसा टीम प्लेयर था, ऐसा कैप्टन था तो कि उन्होंने वर्ल्ड कप तक जिताया और ऐसे बहुत सारे ट्रॉफी भी उन्होंने इंडिया के लिए जिताया, बहुत सारे कप भी जिताया। क्यों? क्योंकि वो एक टीम प्लेयर थे। हर एक अपने टीम को अप्रिशिएट करते थे, अपने टीम को क्वालिटी को जानते थे, अपने टीम को किस समय यूज करना, अपने टीम को किस तरीके से यूज करना, अपने टीम को किस तरीके से उनका प्रोडक्टिविटी निकालना, उनका रिजल्ट निकालना है। तो एक टीम प्लेयर, एक लीडर को हमेशा पता होना चाहिए कि यार शंकर सर को मुझे कैसे काम कराना है, कमल सर को मुझे कैसे काम कराना है, उन उनसे कैसे बात करना है, उनसे कैसे बिजनेस निकालना है, उनको बिजनेस को कैसे ग्रोथ में लेकर आना है, उनके रैंक को कैसे निकालना है। तो हमेशा एक टीम प्लेयर होना चाहिए। नेटवर्क मार्केटिंग में मैं अधिकतर लीडर को फेल होते हुए इसलिए देखा हूँ कि वो टीम प्लेयर नहीं होते हैं। Team player in the sense क्या होता है दोस्तों, कि खुद के लिए काम नहीं करना, लोगों के लिए काम करना। आज बहुत कम नेटवर्कर हैं इस इंडस्ट्री में जो अपने टीम के लिए काम करते हैं, अपने टीम के ड्रीम के लिए काम करते हैं, अपने टीम के चेक इनकम के लिए काम करते हैं। उनको एक बात हमेशा रहता है, मैं मेरे लिए काम करूँगा, मैं मेरे लिए काम करूँगा। और जो अपने लिए काम करता है वो टीम प्लेयर हो ही नहीं सकता। तो आपको टीम प्लेयर बनना पड़ेगा। टारगेट रखना, आप अपनी टीम में छोटे-छोटे टारगेट दीजिए। सर आपका ये टारगेट है, एक हफ्ते का ये टारगेट है सर, एक हफ्ते का ये टारगेट। मैं कहता हूँ कि आज मैं अगर किसी को अंधा मानूँगा ना, भले वो आँख से अंधा नहीं है, भले वो आँख से अंधा नहीं है दोस्तों, अगर किसके कोई सी व्यक्ति है, कोई व्यक्ति है और उसके पास कोई टारगेट नहीं है, एक हफ्ते काम करने का कोई टारगेट नहीं है, एक दिन में काम करने का कोई टारगेट नहीं है, तो मैं तो उसको अंधा व्यक्ति ही मानूँगा। क्योंकि अंधा व्यक्ति तो वही है जिसके पास ना टारगेट नहीं है, है ना, मतलब जानबूझकर वो अंधा बन गया है, है ना। तो साथियों, सबसे बड़ा किसी ने बात कहा है ना कि आँखों का ना होना चलता है, आँखों का ना होना चलता है, अंधा होना चलता है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति का सबसे बड़ा अभिशाप उस व्यक्ति का है जिसके पास कोई टारगेट नहीं है, जिसके पास एक दिन का कोई गोल नहीं है। और जो व्यक्ति के पास कोई गोल नहीं है, टारगेट नहीं है, वो जीवन में कभी भी, आज क्या कभी भी वो सफल और कामयाब और अट्रैक्टिव पर्सनालिटी कभी भी नहीं बना सकता। समस्या का हल निकालना, हमेशा प्रॉब्लम सॉल्विंग आपको बनना है, प्रॉब्लम क्रिएटर नहीं बनना। दो तरीके के लोग होते हैं, एक तो प्रॉब्लम को क्रिएट करते हैं, एक प्रॉब्लम सॉल्विंग लीडर होते हैं, है ना। आप कभी भी किसी अच्छे क्वालिफाइड लीडर से बात करना, हमेशा कभी भी आप उसको प्रॉब्लम बताएँगे ना, वो व्यक्ति हमेशा आपको बोलेगा हो जाएगा सर, हो जाएगा, मैं करवाता हूँ, हो जाएगा, मैं सॉल्व करवाता हूँ। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग लीडर बनिए, प्रॉब्लम क्रिएटर मत बनिए। प्रॉब्लम क्रिएटर तो बहुत है यहाँ पे, है ना। निर्णय लेना, टेक डिसीजन। एक लीडर हमेशा माइक्रो सेकेंड में अगर मैं कहूँ तो नैनो सेकेंड में मैं कहूँ, वो व्यक्ति डिसीजन लेता है, चाहे तो प्लान देने का डिसीजन हो या तो कहीं पे मीटिंग लेने का डिसीजन हो, सेल्स क्लोजिंग करने का डिसीजन हो। मतलब एक लीडर के पास निर्णय लेने की कैपेबिलिटी होना चाहिए, एक विश्वास होना चाहिए, तब जाकर के एक लीडर। आज पर्सनालिटी में मैंने कितनी बातें बताया है, केवल अच्छा कपड़ा पहन लेने से, टाई लगा लेने से, है ना, और सेंट मार लेने से, दाढ़ी बनवा लेने से पर्सनालिटी नहीं बनता है। ये सारी चीजें आपके अंदर होनी चाहिए, तब जाकर आप एक अच्छा पर्सनालिटी बनते हैं। अब यहाँ पे मैं बात करूँ, कपड़े साफ सुथरे होने चाहिए हमेशा आपके।
कपड़ों की फिटिंग सही होनी चाहिए। आज मैं देखता हूँ लोग कपड़ा पहनते हैं, जूता के नीचे उनका पैंट जा रहा होगा, उनका कोट हाथ से बाहर जा रहा होगा। हमेशा जब कपड़े पहने ना, जब मैं, मेरा आप कपड़ा देखना, जब मैं कभी बात करता हूँ, मेरा कपड़ा हमेशा मेरा शर्ट दिखता होगा, मेरा नीचे आप पैंट देखेंगे, कभी भी जूते के नीचे मेरा पैंट नहीं जाता है। क्यों? कपड़ों की फिटिंग होना भी बहुत जरूरी है, ये भी पर्सनालिटी में चार चाँद लगाता है आपके। परिस्थितियाँ के अनुसार कपड़े पहने, है ना, परिस्थिति के अनुसार कपड़े पहने। अब ऐसा नहीं है कि भाई यहाँ आपके गली मोहल्ले में कोई शांत हो गया है और आप कोट पैंट पहन के जाओ, तो ऐसे भी अत्याचार मत करना, है ना, कि मैं तो नेटवर्कर हूं, मैं ऐसे ही करूंगा, तो अच्छा ऐसा भी अत्याचार मत करना, ठीक है ना। परिस्थिति के अनुसार आपको कपड़े पहनना है, ठीक है ना, कैसा परिस्थिति है, क्या है, कैसे है, हेयर स्टाइल भी अच्छा आपको रखना है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट को, improve communication skill. Communication skill को इम्प्रूव करें। What is the communication skill? Communication skills बहुत इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, मतलब कम्युनिकेशन रखना बहुत जरूरी है। मैं अगर बात करूं दोस्तों, अगर हम किसी भी चीज से डिस्कनेक्ट रहते हैं, मान के चलो कभी-कभी मैं एक छोटा एग्जांपल लेता हूँ, है ना, जो आपको पसंद भी आएगा, है ना। मान के चलिए आपका कोई गर्लफ्रेंड है, आप गर्लफ्रेंड बनाए हैं और एक दिन आपके गर्लफ्रेंड से बात ना होना, तो आपको ऐसा आभास होता है कि यार कुछ ना कुछ अधूरा है, कुछ ना कुछ अनकम्प्लीट है, आज मेरा बात नहीं हुआ तो मेरा मन नहीं लग रहा है, मैं, मेरा दिमाग स्टेबल नहीं है। तो कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं? देखिए क्या होता है, एक किसी भी लीडर के अंदर ना हैबिट की अगर मैं बात करूं, आदतें होती है हमारी, है ना। तो जैसे कोई व्यक्ति बोलता है यार मैं तो सिगरेट पीना सीख गया हूँ, मेरे से छूट ही नहीं रहा है, मैं तो अ, लेते लेता हूँ, कुछ ना कुछ ऐसी चीजें खाने लग गया हूँ जिसको वो चीज मेरा छूट छूटता ही नहीं है, है ना। तो कम्युनिकेशन स्किल आप कैसे सुधारोगे? किसी भी लीडर को आप 21 दिन कॉल करो, ये दीपक राव का वर्डिंग रिकॉर्ड कर लेना, रिकॉर्ड हो भी रहा है यूट्यूब में, और आप भी अपने फोन में रिकॉर्ड कर लेना। किसी भी लीडर को 21 दिन तक कॉल कर दो, एक दिन भी गैप नहीं होना चाहिए। 21 दिन तक कॉल कर दो, 22वें दिन से आपका दिमाग क्या बोलेगा आपको कि उस व्यक्ति को तूने कॉल क्यों नहीं किया। आपका दिमाग फॉलोअप लेने लग जाएगा, आपका सबकॉन्शियस माइंड आपका सहयोगी बन जाएगा। अभी तक आपने देखा होगा कि सबकॉन्शियस माइंड आपका सहयोगी नहीं है, इस वजह से दोस्तों आप सफलता प्राप्त नहीं कर पा रहे। कम्युनिकेशन का मतलब क्या है कि बातचीत। जिस तरीके से एक आपके घर में अगर एक्सटेंशन बोर्ड होगा, मतलब पावर वाला बोर्ड जिसमें आप चार्जिंग वगैरह लगाते होंगे, उसमें एक फ्यूज दिया होता है, है ना। वो फ्यूज क्या है? वो कम्युनिकेशन है। कम्युनिकेशन, वो फ्यूज जब तक ठीक है तब तक वो बिजली का प्रभाव पूरे बोर्ड में आता रहेगा और जो भी आपको काम लेना है, पंखा चलाना है, टीवी चलाना है, फ्रिज चलाना है, मोबाइल चार्ज करना है, तब तक उसमें एनर्जी प्रभावित होती रहती है। और जब वो फ्यूज उड़ जाता है ना, हम बोलते हैं फ्यूज उड़ गया इसका। फ्यूज कब उड़ता है दोस्तों? फ्यूज तब उड़ता है जब हम अपने लीडर से बात करना बंद कर देते हैं, है ना। उसी तरीके से ट्रांसफार्मर होता है। एक लीडर जो होता है ना दोस्तों, वो एक ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है, एक ट्रांसफार्मर जिसको हम बोलते हैं, जैसे चवालीस हजार ग्यारह हजार का एनर्जी प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब जो चवालीस हजार करंट होता है उसको ना दो सौ तीस वोल्ट में वो कन्वर्ट करके उस एनर्जी को घर घर तक, घर घर तक प्रभावित करता है, है ना। अब इससे फायदा क्या है दोस्तों, इस बात को आप समझो। इससे फायदा ये है कि जब हम कम्युनिकेशन करना छोड़ देते हैं ना अपने लीडर से, तो वो लीडर कहीं ना कहीं निगेटिव हो जाता है, कहीं ना कहीं वो डिमोटिव हो जाता है, कहीं ना कहीं वो सिस्टम के प्रति थोड़ा सा अनएट्रैक्टिव हो जाता है। तो हमेशा एक बात ध्यान रखें कि जब जब आप कम्युनिकेशन करेंगे, जिस तरीके से ट्रांसफार्मर का कभी-कभी फ्यूज उड़ जाता है, ट्रांसफार्मर में भी फ्यूज होता है, तो वहां पे फ्यूज उड़ता है तो हमारे घरों में बिजली गुल हो जाती है, पावर आता नहीं है, एनर्जी आता नहीं है, हम कुछ भी ना तो फैन चला पाते हैं, ना तो एसी ऑन कर पाते हैं, ना तो टीवी चला पाते हैं, ना तो मोबाइल चार्ज कर पाते हैं। उसी तरीके से जब आप एक लीडर से आप बातचीत करना बंद कर देते हैं ना, बहुत सारे लीडर का सोच मैं बताता हूँ, एक दिन बात कर लिया, एक महीने तक बात नहीं करेंगे। सर एक बात बताओ, एक दिन आपके घर में बिजली दे दिया जाए और उनतीस दिन बिजली ना दिया जाए, आपको कैसा एहसास होगा? आप ऐसा करोगे, सरकार के ऊपर दंगे कर दोगे, कई तरीके से वो कर दोगे, कई तरीके से बात करोगे, कई तरीके से आप लड़ाई झगड़े में उतर जाओगे, अनशन बैठ जाओगे, है ना, धरना धर दोगे, है ना। तो बहुत सारी चीजें हैं। उसी तरीके से समझिए इस बिजनेस को। मैं बहुत ही आसान एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब आप एक हर लीडर से, चाहे आपका कोई भी लीडर हो, डायरेक्ट का लीडर हो, लेवल टू का हो, लेवल थ्री का हो, लेवल फोर का हो, अगर आपको सच में इस सिस्टम के माध्यम से डायमंड बनना है तो कम्युनिकेशन हर दिन करना पड़ेगा, हर दिन कम्युनिकेट करना पड़ेगा अपने हबी हर एक सहपाठी से, हर एक बिजनेस पार्टनर से। तो communication is very important for the each and every one. Communication करते समय आई कांटेक्ट बनाकर रखें, लोगों से विनम्रता से मिलें, ऐसा नहीं है कि एटीट्यूड से मिले। थोड़ा सा आपको क्या लेवल मिल गया, आपके अंदर एटीट्यूड आ गया, थोड़ा सा क्या पैसा कमा लिए, आपके अंदर एटीट्यूड। मैं हमेशा बोलता हूँ, और ये चीज आपके अपलाइन से आप सीखना, ये चीज आपको दीपक राव चैलेंज देता है। कल के डेट में मैं अगर करोड़ रुपए भी कमा लिया ना, मैं उसी विनम्रता से मिलूँगा, वही मेरा बात करने का स्टाइल रहेगा। पैसा किसी भी इंसान को बदल नहीं सकता, है ना। पैसा आज थोड़ा सा रैंक किसी इंसान को बदल नहीं सकता। तो आज छोटा सा रैंक हो गया, अगर आप में प्राउडनेस आ गया, बहुत आपके अंदर एटीट्यूड आ गया है, तो वहाँ से आपका बिजनेस डाउन फॉल चला जाता है। हमेशा आप विनम्र रहें अपने टीम से। मैं हमेशा एक बात सिखाता हूँ, कल के डेट में यूटेक आपको इतना पैसा देने वाला है दोस्तों कि अभी कभी आपने जीवन में एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा, कभी आपने सोचा भी नहीं होगा दोस्तों, है ना। उतना पैसा आपको यूटेक देना, लेकिन हमेशा विनम्रता से रहें, है ना। विनम्रता, स्माइली फेस रखें, सकारात्मक रहें हमेशा, कि जिससे भी मिले ना मुस्कुरा के मिले, हमेशा जिससे भी सेल्फी लें मुस्कुरा करके सेल्फी लें, तो एक अलग ही प्रभावशाली इफेक्टिव पर्सनालिटी आपका बनता है अगर इन सब चीजों को आप सोचते हैं और करते हैं। Improve your dressing sense. Dressing sense जिस तरीके से मैंने बोला, देखो शर्ट का थोड़ा सा हिस्सा दिख रहा है, अब कोट पैंट पहने हो, पता चला आपके घुटने तक वो कोट पैंट है, है ना। तो एक ड्रेसिंग सेंस भी आप देखें कि कैसे पहनना है, कैसे क्या करना है, अपने ड्रेसिंग सेंस को सुधारें, है ना। कपड़े साफ सुथरा होने चाहिए, कपड़ों की फिटिंग सही होनी चाहिए, परिस्थिति के अनुसार कपड़े, हेयर स्टाइल अच्छी होनी चाहिए। बी नाइस टू अदर, दूसरों के प्रति अपने व्यवहार को अच्छा रखें। जब आप किसी से मिलते हो ना, तो व्यक्ति आपसे एक बार में ही कहते हैं, किसी ने बोला है कि first impression is the last impression. What is the first impression is the last impression. एक बार जिस व्यक्ति से मिले ना, तो उससे अपना व्यवहार जो है वो बहुत बेहतर रखें, बहुत कमाल का रखें। एक व्यवहार ही है ना जो पहले बार में किसी व्यक्ति का दीवाना हो जाता है। कहते हैं किसी लड़की से पहले ही दफा में प्यार हो जाता है ना, कि यार ये लड़की मेरे लिए बना है, मैं इसी लड़की से शादी करना चाहता हूँ। अदर वे में मत लेना मेरी बातों को, लेकिन कभी न कभी न किसी न किसी की हमें व्यवहार, किसी की बातें हमें अच्छा लग जाता है। तो उसी प्रकार से हम यहाँ प्यार करने के लिए तो नहीं आए हैं यूटेक में, लेकिन हम यहाँ व्यापार करने के लिए आए हैं दोस्तों, है ना। और व्यापार में भी एक अच्छा व्यवहार, कि कहते हैं किसी ने सही बोला है कि उसी का व्यापार सबसे ज्यादा होगा जिसका सबसे अच्छा व्यवहार होगा। तो अगर व्यवहार आपका सबसे बेहतर है तो आपका व्यापार भी बहुत बेहतर रहेगा, आपका रेवेन्यू भी बहुत बेहतर रहेगा, आपका कामयाबी भी बहुत बड़ा होगा। तो हमेशा अपने दूसरे को प्रति आपका व्यवहार जो है बहुत बढ़िया होना चाहिए। बूस्ट योर कॉन्फिडेंस, अपने आत्मविश्वास को बढ़ाएँ। कभी भी लैक ऑफ कॉन्फिडेंस हम कब होते हैं, घबराते कब हम? बहुत बार हम प्लान दिखाने से घबराते हैं, बहुत बार हम सेल्स क्लोजिंग करने से घबराते हैं, बहुत बार हम फॉलोअप करने, रेड आईडी को हम फॉलोअप कर रहे हैं उनसे हम घबराते हैं, नहीं पता नहीं क्या बोलेगा, क्या कहेगा, क्या पूछेगा। घबराइए मत, मैदान में उतर जाइए कि जो होगा देखा जाएगा। मैं तो ऐसे ही किया था और आज आप किसी से मेरे को फॉलोअप करवा लीजिए, किसी से बात करवा लीजिए, मैं हर एक व्यक्ति से बात कर लेता। वाई? बिकॉज मैंने अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट किया। देखिए दोस्तों, डर के आगे ही जीत है। कभी-कभी आप देखे होंगे बहुत लोग स्काई ड्राइविंग करते हैं। स्काई ड्राइविंग का मतलब क्या होता है, बहुत लोग चलते हुए आ, मतलब बहुत बड़े-बड़े हवाई जहाज से, बहुत बड़े बड़े-बड़े हेलीकॉप्टर से वो कूद जाते हैं। दस हजार फीट से, पचास हजार फीट से, चालीस हजार फीट से वो नीचे कूदते हैं, है ना। और उनके पास पैराशूट होता है, लेकिन एक जो जज्बा होता है ना, जुनून होता है, करेज होता है, उनको भी तो मन में पहली बार डर लगा होगा कि पता नहीं कूदूँगा, बचूँगा कि नहीं बचूँगा, या जिंदा रहूँगा कि नहीं रहूँगा, है ना। लेकिन कूदते हैं। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि पहाड़ों से कूदते हैं। हमने मनाली गए थे तो मनाली में बहुत लोग स्काई ड्राइविंग कर रहे थे, वो भी तो डर होता है मन में, है ना। तो एक बात हमेशा, जब आप किसी काम को करेंगे ना, कहते हैं कि हमने एबीसीडी लिखना तभी सीखा दोस्तों जब हमने अभ्यास किया, जब हम उस बार बार उसका प्रैक्टिस किया। अगर आपको इनविटेशन करना नहीं आता, बार बार इनवाइट करो, आपको इनविटेशन करना आ जाएगा। आपको प्लान दिखाना नहीं आता, बार बार प्लान दिखाओ, आपके प्लान में बहुत सारा एक्यूरेसी आ जाएगा, करेक्शन आ जाएगा, और टाइम मतलब लेस टाइम में आप प्लान को कंप्लीट कर पाएँगे। विश्वास बहुत जरूरी है। आज पूरे इंडस्ट्री को उठा के देख लेना, क्या डायमंड रैंक में जो सीएमडी सर ने दिया है एक करोड़ रुपए, पूरे इंडस्ट्री में किसी कंपनी के पास नहीं है। ये बात मैं ठोक कर कह सकता हूं, आप सर्च कर लेना, मैं तो सर्च करके बता रहा हूं आपको। पूरे इंडस्ट्री में एक करोड़ रुपए का रिवार्ड फंड किसी भी, असली कीमत हमारे सीएमडी ने, सीएमडी सर ने लगाया है, हमारे एमडी सर ने लगाया है एक करोड़ रुपए एक डायमंड की, है ना। अगर मानिए आने वाले दिन में आपने इतनी बातें मैंने जो आपको पर्सनालिटी की बताई, अगर इन बातों को आपने कैसे भी अपने दिमाग में बैठा लिया, कैसे भी आपने समझ लिया, कैसे भी आपने इम्प्लीमेंट कर लिया, है ना, तो अपने आप पर यकीन रखना। डायमंड वही बनेगा जो अपने आप पे यकीन करेगा। बिलीव अपने आप पे, पहले खुद के ऊपर भरोसा। टीम तो बाद में बनती है दोस्तों, डायमंड तो लोग बाद में बनते हैं। सबसे पहले खुद पे भरोसा होना चाहिए, खुद पे विश्वास होना चाहिए कि मैं बन पाऊँगा कि नहीं, मैं बन जाऊँगा कि नहीं, है ना।
और जब खुद पे यकीन हो जाता है ना, खुद पे भरोसा भरोसा हो जाता है। खुद पे भरोसा सबसे पहले, उसके बाद अपलाइन पे भरोसा, उसके बाद कंपनी पे भरोसा, उसके बाद सिस्टम पे भरोसा, उसके बाद कंपनी अपने ग्रुप के ट्रेनिंग मीटिंग पे भरोसा। अगर कुछ ही चीजों पे आपने यकीन कर लिया तो डेफिनेटली आप बहुत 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 आगे जाएँगे। इम्प्रूव your manners, अपने शिष्टाचार में सुधार लाएँ। अगर अपलाइन कभी आपको कॉल कर रहा है तो उसको रिटर्न कॉल जाना चाहिए, है ना। अगर अपलाइन ने कोई मैसेज आपको व्हाट्सएप में किया है तो उसका रिवर्ट देना चाहिए। आज मैं बहुत सारे लोगों को यही जानता हूँ कि आज भले उनकी उम्र तीस साल की है, पैंतीस साल की है, चालीस साल की है, पैंतालीस साल की है, है ना। कुछ बातें बोलता हूँ जो आपको बड़ा क्लिष्ट लगेगा, बहुत बुरा लगेगा। मुझे भी मेरे अपलाइन कभी बोला करते थे, तो मेरे गुरु जब बोला करते थे मुझे बुरा बुरा लगा करता था कि कुछ लोग आज भले उनका उम्र तीस साल है, पैंतीस साल है, चालीस साल है, है ना, लेकिन कहते हैं कुछ लोग तो आज तीस, पैंतीस, चालीस साल के उम्र में ही मर चुके हैं और दफनाए जाते हैं अस्सी के उम्र में। बुरा मत मानना ये, लेकिन ये सच्चाई है। आज अपलाइन का मैसेज आ रहा है, कोई भी ओके thank you नहीं है, जी सर, हाँ सर, कुछ भी नहीं है। आज अपलाइन का कॉल आ रहा है, कोई भी उस कॉल का जवाब नहीं, है ना। तो अपने जीवन में शिष्टाचार में सुधार लाएँ। अब आज का जो जनरेशन है वो अपने गुरु की इज्जत नहीं करता, अपने अपलाइन की इज्जत नहीं करता है। जितना रिस्पेक्ट देंगे ना उतना बड़ा आपको रिस्पेक्ट मिलेगा। क्योंकि कहते हैं कि अगर आप बबूल की खेती किए हो और अगर आम का पेड़ की उम्मीद कर रहे हो कि मुझे आम का फल आएँगे तो कभी नहीं आएगा। अगर आप कांटे बिछा रहे हो तो आपके डाउनलाइन भी आपके लिए कांटे बिछाएँगे और वही कांटों में चल करके आपको आना पड़ेगा। तो हमेशा ध्यान रखें, अगर आप शिष्टाचार रखेंगे, अपने अपलाइन को रिस्पेक्ट देंगे, अपने बिजनेस पार्टनर को रिस्पेक्ट देंगे, तो कहते हैं कि अगर रिस्पेक्ट और शिष्टाचार अगर कहीं खरीदा जाता तो हर व्यक्ति पैसा देकर खरीद लेता। शिष्टाचार और रिस्पेक्ट तभी मिलेगा जब हम किसी को रिस्पेक्ट देंगे, तभी हमें रिस्पेक्ट मिलेगा। तो हमेशा ध्यान रखें, अपने अपलाइन को, अपने अपलाइन का रिगार्ड करें, रिस्पेक्ट करें, अपने बिजनेस पार्टनर का रिगार्ड करें, रिस्पेक्ट करें हमेशा। ये एक पर्सनालिटी का सबसे अहम मुद्दा है। बी ए गुड लिसनर, एक अच्छा श्रोता बने। आज बहुत लोग सुनना नहीं चाहते। आज आपका डाउनलाइन परेशान है, आपका डाउनलाइन कुछ बात बताना चाहता है, लेकिन उसकी बात को आप बीच में ही काट देते हैं। कोई भी बात कहता है ना, मैं हमेशा सबसे पहले उनकी बातों को सुनता हूँ। हाँ भाई बताओ तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है, सुनने के बाद फिर उनको मैं जवाब देता हूँ। तो हमेशा एक अच्छा लीडर का पर्सनालिटी, मैं उसी को लीडर मानता हूँ जो एक अच्छा श्रोता होता है। और एक श्रोता होना सबसे जरूरी है नेटवर्क मार्केटिंग में। अगर आप किसी को सुनेंगे नहीं तो उसको जब तक आप अंडरस्टैंड नहीं करेंगे तब तक आप उसको एक अच्छा लीडर में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं।
कुछ ना कुछ सीखते रहो दोस्तों, कुछ ना कुछ वीडियो देखते रहो, कुछ ना कुछ मोटिवेशनल किताबें पढ़ते रहो, कुछ ना कुछ किसी की जीवनी पढ़ते रहो, कहीं ना कहीं ट्रेनिंग मीटिंग अटेंड करते रहो। इससे क्या होगा कि आपके बिजनेस में, आपका नॉलेज में, आपके कॉन्फिडेंस में, आपको एक अच्छा लीडर बनने में आपको एक बेहतरी होगी। कुछ किताबें, कुछ वीडियो, कुछ ऑडियो, कुछ चीजें सीखते रहो। निर्णय लेना बहुत जरूरी है दोस्तों। निर्णय क्या होता है? निर्णय होता है कि मान के चलो मुझे एक घंटा कॉलिंग करना है, तो निर्णय लेना पड़ेगा। मान के चलो आपने प्लान किया कि मुझे कहीं प्लान दिखाने जाना है, तो निर्णय लेना पड़ेगा। Decision is so important in life, है ना। अब मान के चलो मुझे बुखार हो गया, मैं बुखार से तप रहा हूँ, लेकिन मैं एक निर्णय नहीं ले पा रहा हूँ कि मुझे डॉक्टर के पास जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। यही तो एक निर्णय ही तो है। और मैं निर्णय लिया, मैंने डॉक्टर के पास नहीं गया। और मान के चलिए हो सकता है कोई ऐसा व्यक्ति है जो निर्णय नहीं लिया लेकिन डॉक्टर के पास गया, और जो चीजें उसको दो दिन में वो ठीक हो सकता था या एक दिन में ठीक हो सकता था, उसको हफ्तों लग गए, महीने हो गए ठीक करने के लिए। तो कभी-कभी क्या होता है कि सही समय में निर्णय नहीं लेने से हमें बहुत बड़ा नुकसान का सामना करना पड़ता है, बहुत बड़ा डैमेज हमें आता है, एक ऐसा डैमेज आता है, एक ऐसा नुकसान होता है जिसका भरपाई बहुत जल्दी हम लोग नहीं कर पाते हैं। तो take the positive decision immediately, एक लीडर का पर्सनालिटी होना चाहिए। बाकी थैंक यू सो मच, आप सभी को दिल से धन्यवाद, है ना। आज का ट्रेनिंग कैसे लगा, अभी हम फीडबैक आप सभी से जरूर लेंगे। तो पर्सनालिटी क्या होता है दोस्तों, आप लोगों ने देखा, और मैं पर्सनालिटी कोई अच्छा कपड़ा पहनने को नहीं मानता हूं। आज मैंने जितनी भी बातें आप सभी से बोला है, you have to share the feedback here. मैं चैट बटन शेयर कर दिया हूं एंड चैट बटन मैंने ऑन कर दिया है। एंड uh, आप सभी को सबसे पहले तो फीडबैक देना है सभी लीडर को, ओके। फीडबैक देना है और बताना है कि आज का सेशन आपको क्या मिला यहाँ से सीखने को, है ना। तो पर्सनालिटी का मतलब केवल अच्छा कपड़ा पहनना नहीं है। पर्सनालिटी का मतलब ये जितने भी पॉइंट मैंने आपसे डिस्कस किया है, समझाते हुए डिस्कस किया है, तो ये एक सुपर पर्सनालिटी है। यूटेक बिजनेस में जो आप सीखेंगे ना दोस्तों, है ना, तो आप बहुत कमाल का सीखेंगे। मैं आपको एक ऐसा लीडर बनाना चाहता हूं जो जहां से खड़ा हो वहां से उसका कारवां शुरू हो, है ना। तो दोस्तों देखिए, आज हम जो 590 में सीख रहे हैं ना मेरे भाई, ये 590 में कहीं कोई भी इंस्टीट्यूशन सिखा दे, मैं चैलेंज देता हूं, है ना। आज देखो, मेरा ट्रेनिंग देने का पर्पस है कि आपका इनर कोर मजबूत होना चाहिए, आउटर कोर नहीं। आउटर कोर तो आज कोई भी बोलता है कि भाई तुम अच्छा कपड़े पहन लो, अच्छा टाई पहन लो, अच्छे जूते पहन लो, अच्छा मोजा पहन लो। नो नो, आउटर कोर तो हर व्यक्ति मजबूत कर लेगा, उसको करना आपके हाथ में है।
लेकिन इनर कोर कौन मजबूत करेगा? इनर कोर जिस दिन आपने मजबूत कर लिया ना, तो डेफिनेटली आप बहुत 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 बहुत, मतलब मेरा पर्पस है कि you become a good leader, you become a super leader, you become a commando leader, है ना। मैं चाहता हूं कि कुछ चीजें आपके पास ऐसा होना चाहिए कि आपको लगना चाहिए। मेरा पर्पस है कि you become a good leader, great leader. तो गाइज अगर हमें इतना अच्छा ट्रेनिंग मिल रहा है तो हमें डेफिनेटली अपने काम पे भी फोकस करना चाहिए और लग जाइए। अब 2024 में आज तक हम जितने भी सालों में नहीं कर पाए हैं वो हमें 2024 के अंदर करना है और पहले महीने से ही हमें जबरदस्त करना है, कमाल करना है। तो साथियों कल हमारा रहेगा लीडर मीटिंग। जी हाँ दोस्तों, कल हमारा रहेगा 4 तारीख को लीडर मीटिंग और मैं आज भी आपको बता रहा हूँ इस लीडर मीटिंग में ब्रॉन्ज, सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम, जी दोस्तों ब्रॉन्ज, सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम रहेंगे। तो आप सभी ब्रॉन्ज लीडर से, गोल्ड लीडर से, सिल्वर लीडर से, प्लेटिनम लीडर से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप अपने अपने टीम को जरूर बेहतर तरीके से इम्प्रूवमेंट करें, है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपके पावरफुल, है ना। तो स्किल डेवलपमेंट का आज आपने मतलब समझा कि what is the important of skill development, है ना। स्किल किस तरीके से हम बढ़ाएं, है ना, एक पर्सनालिटी हम अच्छा कैसे करें, है ना। तो दोस्तों आज हमने सीखा, बाकी मैं चलिए आपको इनकम दिखा देता हूं आज का कि what is the good morning income today and finally we are going to close the session. तो साथियों आप यहाँ पे देखेंगे चार सौ सत्तर रुपए का जबरदस्त कमाल का इनकम हो चुका है, है ना। चार सौ सत्तर रुपए का इनकम हो चुका है दोस्तों।
वाह सर, बहुत बधाई आपको बहुत बहुत बधाई।
तो आईडी भी ग्रीन होना शुरू हो गया है, आठ बजकर पांच मिनट में एक आईडी ग्रीन हो गई है, है ना। थोड़ा आपको टीम साइज भी दिखा देते हैं, चलिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक लाख एक हजार सात सौ इक्यासी लोगों
वाह वाह सर, जबरदस्त, एक लाख
है ना, एक लाख
सत्रह सौ इक्यासी लोगों को टीम।
है ना, एक लाख एक हजार सात सौ इक्यासी लोगों का टीम हो चुका है। केवल उनसठ डायरेक्ट से। आप अपने डायरेक्ट में ज्यादा से ज्यादा लोगों को लगाइए। मैंने तो केवल 69 डायरेक्ट लगाया था, अभी थोड़ी दिन पहले आपने देखा होगा तो 67 था। लास्ट महीने में मैंने दो डायरेक्ट और लगाया था, इस महीने मैं दो डायरेक्ट और लगाने जाऊंगा तो हो सकता है 70 यानी या 72 आपका यहाँ पे हो जाएगा। तो अपने बिजनेस पार्टनर को जरूर आगे बढ़ाएं, डायरेक्ट जरूर लगाएं। और आज एक्टिव परिवार की अगर हम संख्या की बात करें, सैंतीस हजार से प्लस हो चुका है। तो आप सभी को दिल से धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू सो मच, है ना। और लीडर मीटिंग में दोस्तों हमारा जो शहडोल प्रोग्राम, वो शहडोल प्रोग्राम का हमारा लॉन्चिंग है। तो शहडोल प्रोग्राम में जितने भी लीडर को हमें शामिल होना है, मतलब आज तक मैं इस बात की आपको गारंटी देता हूँ कि आज तक शायद ऐसा प्रोग्राम अभी यूटेक में नहीं हुआ होगा। इस बात को मैं लिख करके देता हूँ। हमारे एंड से तो क्या कंपनी एंड से भी नहीं हुआ होगा। इस लेवल का इस बार हम प्रोग्राम प्लानिंग कर रहे हैं अपने शहडोल में, जिसका पूरा पूरा बुकिंग का जो डिटेल है आपको हमारे एप्लीकेशन में मिलेगा, कैसे बुकिंग करना है। हम लोग बुकिंग करके बताएँगे, हम लोग बुकिंग करके भी आपको दिखाएँगे, है ना, किस तरीके से आप बुकिंग करेंगे, सारी चीजें आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा, मीटिंग दिया जाएगा कल के लीडर मीटिंग में, और हम जनवरी का भी पूरा रूपरेखा तैयार करेंगे। तो ये सारी चीजें हैं दोस्तों। तो take your positive decision and start this business right now. जो भी साथी हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ जाइए, क्योंकि अभी मेरा व्हाट्सएप बार-बार ब्लॉक हो रहा है, मैं बहुत परेशान हूँ कुल मिलाकर के, और व्हाट्सएप मेरा ब्लॉक हो जाता है तो फिर एक महीने तक अनलॉक ही नहीं होता है। तो टेलीग्राम चैनल के माध्यम से दोस्तों आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप बहुत ही बेहतर तरीके से हमसे आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा आप सभी को, चैट बटन में मैं टेलीग्राम का चैनल फिर से दे देता हूँ। जो भी साथी नए हैं वो हमारे टेलीग्राम चैनल में चैट बटन में जाकर के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। बाकी साथियों अब समय ज़्यादा हो चुका है और मैं आप सभी से लेना चाहूँगा इजाज़त और आप सभी को कहना चाहूँगा बहुत बहुत धन्यवाद। कल के लिए लीडर मीटिंग है दोस्तों, पहले ही बता दे रहा हूँ, चार तारीख को हम लोग लीडर मीटिंग रख रहे हैं। इस बार इसलिए थोड़ा सा लीडर मीटिंग में हम लेट रखे हैं क्योंकि बहुत सारे लीडर हमारे सफर में थे, बहुत सारे लीडर अभी घर नहीं पहुँचे हैं, इसी कारण हम थोड़ा सा लेट कर रहे हैं इस लीडर मीटिंग को। तो दोस्तों कल हमारा 10 बजे से दस बजकर के पंद्रह मिनट से, जी हाँ दोस्तों इस बात को मैं इंश्योर कर रहा हूँ आप सभी से, दस बजकर के पंद्रह मिनट से हमारा लीडर मीटिंग रहेगा। तो इस लीडर मीटिंग में आप सभी को शामिल होना है, आप सभी बिजनेस पार्टनर को शामिल होना है, है ना। और thank you, आज के दिन के लिए इतना ही। जय हिंद, जय यूटेक। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।